देश भर में कोरोना संक्रमित मरीजों को आंकड़ा बढ़ रहा और अब उत्तर प्रदेश के झांसी जिला में कोरोना के सबसे ज़्यादा मामले सामने आए हैं। एक दिना में अबे तक रविवार को 33 पॉजिटिव मामले सामने आए हैं और एक दिना में तीन लोगन की मौत भई है कोरोना से। प्रशासन लगातार जनता से अपील कर रहा हो कि सोशल डिस्टेंसिंग को पालन करें, मास्क लगाएँ, लेकिन बाजारों में उमड़ती भीड़ ई बात की गवाही दे रही कि उनके भीतर फ़िलहाल कोरोना को कोनो खौफ दिखाई नहीं दे रहा। रविवार को झांसी में तीन मौतें भई हैं और कुल तीन सौ पैंसठ टेस्ट में से 33 नए पॉजिटिव मरीज़ सामने आए हैं। ये मरीज़ Sipri Bazar, police line, Kailash residency, Lakshmi gate, Kotwali, Pannalal का हाता, Shaktinagar civil line, Datia gate, Gursarai इलाके में सामने आए हैं। झांसी में अभी तक कुल 27 कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत हो चुकी है। ज़िले में कुल 277 मरीज़ मिले हैं। गनीमत जा है कि 105 मरीज़ पॉजिटिव के बाद निगेटिव होकर ठीक हो चुके हैं। इनमें से संतानवे मरीज़ पूरी तरह ठीक होकर घरे जा चुके हैं। मेडिकल कॉलेज में फ़िलहाल कुल 145 एक्टिव मरीजों को इलाज जारी है। महारानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज झांसी में एक हेल्प डेस्क की स्थापना करी गई है। ई हेल्प डेस्क पे जो भी मरीज़ आके अपनो टेस्ट करावो चाहते है, वो अपनो आधार कार्ड और फ़ोन नंबर दे के टेस्ट करा सकत। टेस्ट के परिणाम आवे तक सबको होम क्वारंटाइन में रहने की हिदायत दी गई है। ई के अलावा door to door surveillance team द्वारा भी सर्वेक्षण करे जा रहा है। जिला प्रशासन ने कही है कि टेस्ट के परिणाम को आपके द्वारा उपलब्ध कराए गए फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप या ईमेल पे सूचित करे जे है। लेकिन फ़िलहाल झांसी में हालात खराब हो रहे हैं।